दोस्तों, उजले और चमकते दांत किसे नहीं चाहिए? हमें कई बार डेंटिस्ट के चक्कर लगाने पड़ते हैं और बहुत सारे ऐसे होम रेमेडीज़ ट्राई करने पड़ते हैं, बहुत सारे ऐसे ऑइंटमेंट या फिर बहुत सारी चीज़ें अप्लाई करनी पड़ती हैं। थोड़ी बहुत सफलता मिलती है और बहुत बार नहीं भी मिलती है। क्या कोई ऐसा चीज़ मार्केट में अवेलेबल है जिसे हम अपने दांतों पे लगाकर बहुत ही आसानी से क्या हम अपने दांतों के स्टेन्स को हटा सकते हैं या दांतों के पीलेपन से छुटकारा पा सकते हैं? मैंने बहुत सर्च किया तो मुझे एक चीज़ मिली है, जी हाँ, जो कि इंस्टेंटली आपके पीले दांतों को वाइट करने की क्षमता रखती है और आपके दांतों से स्टेन, प्लाग एंड ऑल सबको हटाकर आपके दांतों को उजला और चमकदार बनाती है। teeth whitening pen, जी हाँ, ये आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, बहुत ही ज़्यादा लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, अलग-अलग ब्रांड इसे लॉन्च कर रहे हैं। कितना इफेक्टिव है, क्या प्राइस है, क्या प्रोसीजर है, जो कुछ भी है डिटेल में आपको आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको प्रोडक्ट दिखा देती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं मेधावी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल zindagi easy में, जहाँ आपको मिलता है ज़िंदगी जीने के आसान टिप्स। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बगल वाले बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। कुछ इस तरह की इसकी आउटर पैकेजिंग है, उसके अंदर से ये पेन निकलता है। इसका पूरा नाम है pro touch pearl whitening drop teeth whitening pen. में इस तरह का ब्रश जो है वो यहाँ पे दिया गया है और जब आप इसे यहाँ से पुश करते हो ना तो जेल यहाँ पे निकलता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में बता देती हूँ। आपके दांतों से स्टेन्स को रिमूव करता है, प्लाक को रिमूव करता है, टीथ को वाइट बनाता है, आपके ब्रेथ को रिफ्रेश करता है। मेस फ्री है, किसी भी तरीके का कोई झंझट नहीं है, टूथब्रश पे लेना है या हाथों में लेके लगाना है। जीएमपी सर्टिफाइड है, एफडीए अप्रूव्ड है, वीगन है। इसके अंदर मिला है mint leaf oil extract, citrus lemon peel extract, curcuma longa root extract. पर इसके अंदर बहुत सारे केमिकल भी मिले हुए हैं दोस्तों। I know आप सभी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे ये जानने के लिए कि इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है, किस तरह से आपको पुश करना है। तो जेल आपका बाहर आ जाता है। देखिए एक बार में ही आ गया। आप देख सकते हैं ड्रॉपलेट जैसा बाहर आ रहा है कुछ, अगर आप देख पा रहे हो कैमरे पे क्लियरली। इसको लगाने के लिए आपके दांत जो होने चाहिए ना वो बिल्कुल क्लीन होने चाहिए, साफ होने चाहिए। मुंह में किसी भी तरीके का पानी वानी नहीं होना चाहिए, सलाइवा वगैरह नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। किसी भी टॉल या हैंकी से आप एक बार अपने दांतों को घिस लें, मतलब उसको पोंछ लें। उसके बाद आपको इसे इस तरह से डायरेक्टली अपने दांतों पे कोटिंग करनी है इसकी, जस्ट लाइक आप पेंट नहीं करते हो, बिल्कुल वैसे ही पेंट करते जाना है। ये देखिए इस तरह से।
थर्टी सेकेंड तक आपको ऐसे रहने देना एज इट इज़. उसके बाद कहा गया है सात से दस मिनट तक आपको अपने दांतों पे एज इट इज़ लगा रहने देना है। कहा जा रहा है कि अगर थर्टी मिनट तक यानी कि तीस मिनट तक अगर आप कुछ खाएं पिए ना तो बहुत अच्छा रहेगा। तो अब मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ। तो सबसे पहली बात तो जैसे ही आप इसे अपने दांतों पे अप्लाई करते हो वैसे ही आपको एक कूलिंग सेंसेशन होता है। एक जो ड्रॉप निकलता है वो बहुत थोड़ा सा निकलता है, तो इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा, बार बार पुश करना पड़ेगा, बार बार ड्रॉप निकालना पड़ेगा और कहाँ ड्रॉप चला जाएगा वो पता भी नहीं चलेगा। आप देखेंगे कि जो दांत आपके ऑलरेडी आपको कमज़ोर नज़र आते हैं उसमें आपको थोड़ा सा मैंने महसूस किया है सेंसेशन होता है बहुत ज़्यादा। और जैसे ही आप अपने दांतों को साफ करते हो ना, आपको एक चमक, इंस्टेंट चमक आपको नजर आता है जो ब्रश करने के बाद नहीं आता है, वो इसको लगाने के बाद आपको दिखेगा। ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है क्योंकि आप फिर अपना डे टू डे कुछ भी खाने पीने लगते हो तो उतना लंबा चमक नहीं रह पाता है। जहाँ तक बात है ये कितना दांतों के स्टेन्स को हटाता है, पीलेपन को हटाता है, इसके लिए आपको इसका कॉन्टिन्यूसली इस्तेमाल करना होगा, काफ़ी टाइम तक इसका इस्तेमाल करना होगा, थोड़ा लंबे समय तक इसका इस्तेमाल करना होगा। तो अभी मैंने इसे कुछ ही दिन पहले मंगवाया है और बहुत कम इस्तेमाल किया है। बाकी इसे अगर कॉन्टिन्यूसली मैं इस्तेमाल करती हूँ फिर क्या रिजल्ट होता है ये मैं आपके साथ अगले किसी वीडियो में शेयर करूँगी। तो इसीलिए रिजल्ट वाले वीडियो के लिए आपको वेट करना होगा और ढेर सारा लाइक देना होगा, शेयर देना होगा और कमेंट सेक्शन में लिखना होगा कि हाँ मैं देखना चाहती हूँ या चाहता हूँ इसका रिजल्ट वाला वीडियो। इसके अंदर जो जेल है वो 2.8 ml मिला हुआ है और इसकी प्राइस है 750 यानी कि 750 रुपीज़। आप ऑनलाइन लेंगे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक देना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें, क्योंकि अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो फिर रिजल्ट वाला वीडियो कैसे बनेगा। आप मुझसे अगर पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे zindagi easy पे फॉलो करके डीएम कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।